दोस्तो रेनी सीजन शुरू हो गया है, बारिश होने लग गई है और बारिश में हमारे सामने बहुत सारी समस्याइं आती हैं, किचिन में, घर में तो दोस्तो आज मैं आपके लिए बारिश में ही काम आने वाले बहुत ही अमेजिंग से कुछ टिप्स और ट्रिक्स लेकर के आई हूँ जो आपके काम को आसान बनाएंगे आपकी रोज के कामों को सरल बनाने वाले टिप्स लेकर के आई हूँ तो नमस्का फ्रेंड्स मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आगे बढ़ने से पहले आप से एक विनम्र रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे चैनल को अगर कोशिस पसंद आ रही है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, लाइक कीजेगा, शेयर कीजेगा तो दोस्तो पहला टिप है हमारे घर में बहुत सारे इस तरह के मसालों के डिब्बे हो जाते हैं हम अलगअ तरीक लेकर के आते हैं और उनको रखना एक बहुत बड़ी सारी चैनल हो जाते हैं अगर मेरे प्लीमि दिब्बो जाते हैं जो जाते हैं इस तरह के भड़ा गड़न सारी और अनको रखके बढ़ी को बंद कड़ी जिए एक जग है आपके सारे मसालों के डिब्बे खट्टे हो जाएंगे नेक्स्ट पर दोस्तों अर्बी को लेकर के अर्बी इस समय बहुत अच्छी आती है एक्चल में अर्बी जो बारिश की ही सबजी है लेकिन इसके साथ समस्य क्या होती है जब हम बहुत सारी समस्य यह होती है कि यह जब हम बजार से लाते है नो तो मिट्टी में लिप्टी होई होती है और अगर आप इसको गीला ही बहुत दिन तक छोड़ देंगे ना तो फिर यह खराब हो जाती है ब्राउन ब्राउन सी हो जाती है सर जाती है अंदर से तो इससे बचने का उपाई क्या है आप जब भी अर्भी को इस बारिश के सीजन में ले करके आए तो इसको धो लें साफ कर लें और फिर बॉयल करके प्रेशर कुकर में रखकर दो तीन सीटी लगा दीजे बॉयल करके आ अराम से दस दिन पंदा दिन चल जाएगी आप इसको फ्रिज में रखेगा और जब सब्जी बनानी हो तो बना लीजेगा नेक्स्ट पर दोस्तों के इस तरह के लिड हमारे घर में होते ही हैं और बारिश के मौसमें इन में लग जाती है जंग अब इस जंग लगे ढकन को हम रख तो सकते नहीं है मतलब यूज नहीं कर सकते तो इसको कैसे साफ करना है कि इसमें जो होल होता है उसमें आप सिल्वर फॉयल लगा दीजिए और इस तरह से इनो डाल करके आप इसके उपर गरम पानी डाल दीजिए दस मिनिट के लिए छोड दीजिएगा और फिर आप जो टूथ ब्रस होता है उससे साफ कीजिएगा उसके बावजूद भी साफ नहीं होते इसके पर थोड़ा सा पितामबरी डालिए और लोहे का ब्रस लिजो हमारा तार वाला ब्रस होता है उससे आप इसको बहुत अच्छे से रगड़िएगा थो अच्छकला है बेलन है बहुत सारी चीज़ आने लिए कैसरॉल तक भी होते हैं लेकिन बारिश के सीजन में इन में लग जाती है वाफून जैसी सफेट फफून जैसी लग जाती है जो जबकि हम उसके साथ में यूज नहीं कर सकते हैं तो हमें क्या करना है आप लीजिए को तो बहुत जादा ओयल नहीं लेना है, थोड़े से तेल के साथ मैं इसको ग्रीस कर दी जैसे कि मैंने ग्रीस कर दिया है, अब आप इसको रख दीजिए, यह आपके पूरे बारिश के मौसम में भी खराब होने वाले नहीं है, इस बात की गारंटी है, हाँ दोस्तो अगर आप मेरे चनल पर नए हैं, तो प्लीज मेरे चनल को सबस्क्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नेक्स टीप है दोस्तों कि हम जबी भी इस वारिश के मौसम में हमारे गर महमान आते हैं, या हम घुद भी खाते हैं, तो खाते खाते ही ना बिस्किट जो हो सील ज तो आप इसको अपना कर देखिए, बहुत यूजफुल टीप है, नेक्स टीप है, दोस्तों कि बारिश के मौसम में फ्रीज बगरा में, जब हम एक लंबे समतर साफ नहीं कर पाते हैं, या कई बार ऐसा होता है कि बाहर चले जाते हैं, और लोट कर आते हैं, तो इस तरह की जो फफूंद है, वो हमारे फ्रीज की जो गासकेट होती है, उस पर लग जाती है, इसको आपको तुरंट साफ करना चाहिए, वरना ये इन्फेक्शन फैला सकती है, तो इसके लिए हमें क्या करना है, कि पहले आप एक कॉटन का, प्योर कॉटन का कपड़ा लीजिए, उसक जो फफूंद हैं, जो हमारे घर में विनेगर होता है, विनेगर ले लिजिए, निबू का रस ले लिजिए, उसके बाद इस कपड़े से आप इसको अच्छे से रगड़ लगा दीजिए, और उसके बाद 10 मिनट बाद फिर से आप इसको पौँच से पोँंच देंगे ना स तो पूरा शीलन रह जाती है या डिबबा थोड़ा सा सील गया तो पूरा मसाला उसमें छिपक जाता है कोई भी हमारी जो पिसी हुई चीज है वो जैसे यहां पर हल्दी पाउडर है मिल्क पाउडर है और धनिया है जब भी हमारी जोड़ा तो पूरा शीलन रहा है तो जब भी बारिश नावारी तो जब भी बारिश में बहुत अक्काम आने वाले हैं आप जरूर से प्रयोग कीज़ेगा पसंद आए तो जरूर बताईगा नेक्स्ट पे दोस्तों कि इस तरह आज करना हम जब भी कोई चीज प्लास्टिक के स्पून साते हैं तो जब भी डिबबे में अगर डाल रहे हैं तो आप प्लास्टिक के इन चम्मचों का प्रयोग किज़ेगा नेक्स्टि पर लेकिन हमें हेल्दी भी खाना होता है तो एक रोटी बनाईएगा बहुत अच्छी और बहुत healthy रोटी बनती है ये जैसी कि मैं हमेशा बनाती हूं बाजिश के मौसम में लौकी को ग्रेट कर लीजे धनिया अद्रक हरी मिर्च जीरा और हींग डालिए उसमें और फिर उसमें डालिए थोड़ा सा आटा आटा धीरे धीरे करके डालिएगा क्योंकि एक साथ आटा डालेंग और इसमें डाल दीजे थोड़ा सा ओईल डालने के बाद में आप एक बढ़िया सा डो तियार कीजे और डो तियार करने के बाद में आप इसकी रोटी बना लीजे बहुत हेल्दी बहुत अमेजिंग और बहुत ही टेस्टी रोटी बनती है एक बार ज़रूर बना करके और अगर पसंद आए तो प्लीज एक लाइक कीजेगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में वीडियो को शेयर भी कीजेगा तो यह देखिए बहुत टेस्टी इस पर लगाई है हलका सा घी फिर आप किसी के भी साथ खाएंगे ना यह रोटी आपको बहुत अच्छी लगने किप अगर आपके घर में नहीं है तो आप एक चौकोर मोटा सा थोड़ा पेपर लिजे और उस पेपर से इस तरह से कौन जैसा बना लिजे इसके उपर लगा दीजे थोड़ा सा टेप जहां पर जॉइन्ट है उपर से कॉर्नर वाला हिस्सा तिकोना सा जो देख रहे हो से क पैकेट को काटेंगे ना काट कर नाप लिजल पीसे पैकेट को एस तरफ को अधर नाप ली जग बाते की कारंटी है मैंने दो पैकेट डाले हैं दोनों पैकेट बहुत आराम से चले गए और कीप में जरा सा ओईल आता है और आराम से इसके बाद क्या होता है कि जब हम ओईल डाल लेते हैं तो जो पैकेट होते हैं उनमें थोड़ा सा ओईल बचा हुआ रह जाता है नीचे बचा हुआ रह जात में आप और रखते हो उसमें इन दोनों पैकिट्स को रख दीजिए तीन से चार घंटेक तक ना इनके आराम से जहां से आपने काटा है वहां से पूरा ओइल निकल जाता है नेक्स टिप आते हैं दोस्तों नेक्स टिप है आज मैंने बनाती हूँ बताती हूँ आपको कि सिनेमन पाउडर इस तरह के पाउडर जो होते हैं अगर हम बजार से रेडी मिल लेते हैं बहुत महंगे पड़ते हैं और दूसरा क्या है वो क्या मिला रहे हैं बजार वाले कि जितने भी पाउडर से उनको घर पर बनाया जाए तो सिनेमन पाउडर बनाने के लिए चूंकि बारिश का मौसर में नमी आ जाती है साबुत दालचीनी को आप ले लीजिए हलका सा रोस्ट कीजिए इसे ठंडा होने दीजिए छोटे-छोटे टुकड़ो में काट लीजिए अगर आप ऐसा ही मिक्सी पीछेंगे न पीछेंगे तो कई बार मिक्सी के जार के खराब होने के समभाब न हो जाती है तो आप देखिए कितना बढ़िया सा हमारा सिनेमन पाउडर बन करके हो गया है तैयार अब इसे आप एक डिब्बे में भर लीजिए और फिर जैसे बा लगा दूगे लेबल मैं हमेशा टेप से लगाती हूँ टेप को इस तरह से पेपर टेप जो आता है वो लगाईए शीशी पर उसे कट कर दीजिए और कट करने के बाद में इसके उपर आप लिख दीजिए आपका सिनेमन पाउडर बन करके हो गया है तैयार इस तरह से घर पाउडर बनाने से दोस्तों बहुत इकोनामिक पड़ते हैं और सबसे चीजिए कि हमें हेल्दी खाने को मिल जाता है अब मैं एक डाइजेस्टिप पाउडर अकसर बनाती हूँ बारिश के दिनों में हमारा डाइजेशन खराब हो जाता है कब जो हो जाती है तो मेरी मम्मी पाउडर बनाया करती थी जो मैंने मैं भी बनाती हूँ तो आप लीजे एक दो टेबली स्पून के लगभग अजवाइन लीजे अजवाइन को हमें हलका सा रोस्ट करना इसमें एक टी स्पून डाल दीजे हींग को भी रोस्ट कर लीजे और जब हलकी सी ब्राउन हो और अब हम इसको क्या करेंगे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे इस पाउडर को इस पाउडर को ग्राइंड करने के बाद में आप इसको एक शीशी में भर लेजेगा जब आप खाना खाते हैं उसके बाद एक चमच बाद में पानी के साथ में खा लीजे आपका जो हमारी दादी, नानी, सब लोग यूज किया करती थी, बहुत यूजफूल होते हैं, वो बात दूसरी है कि आजकल हम सबसे पहले डॉक्टर के पास चल देते हैं, तो मेरा डाइजस्टिव पाउडर बन करके हो गया है त्यार, इसको मैंने एक शीशी में भर लिया है, इसक चीजों को सिंबॉलिक तरीके से रखना बहुत जरूरी होता है, ताकि घर में अगर कोई भी मेंबर ढूनना चाहे, तो उसे बहुत आराम से हर चीज अवेलेबल हो जाए और मिल जाए, अब नेक्स टिप आते हैं दोस्तों कि बारिश के दिनों में इस तरह के जो हमारे पा दीजिए ताकि इसके होल बंद हो जाए और कवर लगा दीजिए तो दोस्तों ये थे मेरे हाद के टिप्स जल्दी ही मिलते हैं नए वीडियो में